सावधान, कान के सभी प्रकार के रोग बहुत ही असाध्य गिने जाते हैं, कष्टकर होते हैं, इसलिए लोग घबराए हुए रहते हैं। और जहाँ भी जाते हैं, जहाँ मेडिकल में नॉन मेडिकल ट्रीटमेंट जहाँ भी जाते हैं, वहाँ केवल टेस्टिंग होती है, ऑडियोमेट्री होता है और रिपोर्ट बनती है, पर कहीं इलाज नहीं है। पर सभी से ये निवेदन किया जा रहा है कि कान के सभी रोगों की चिकित्सा बड़ी सरलतापूर्वक ढूंढ निकाली गई है, बिना मशीन बिना ऑपरेशन के। सुनने की क्षमता बढ़ाने, कान को सभी लोगों को मुक्त करने की और कान को यूज़र फ्रेंडली बनाने की। आप हमें कान दीजिए, हम आपको नया जीवन देंगे। आपको शीघ्र संपर्क करना है कर्ण दोष निवारण केंद्र अहमदाबाद, phone number nine zero nine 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 six seven two zero, nine zero nine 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 six seven two zero से लेकर के थ्री जीरो तक के सभी नंबर सेवा में अविरत चालू रहते हैं। इमरजेंसी के लिए नंबर स्थापित कर सकते हैं nine eight two four eight five double three zero two.
पेशकश में मैं जिगर देवानी आप सबका बहुत दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हर एपिसोड में हम कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन आपको देते हैं जो कहीं ना कहीं कान से जुड़ी हुई बीमारियां या उनके इलाज से सीधा संबंध बनाए रखती है। कर्ण निवारण दोष केंद्र और खास तौर पे डेफ क्योर सेंटर के संचालक Praveen Surana, जिनका अनुभव 50 साल से भी ज्यादा है, जिन्होंने बहुत सारे लोगों को ठीक कर दिया है, कान से बीमारी हुई, कान से जुड़ी हुई हर बीमारी को लेके उनके पास इलाज है, वो भी चंद घंटों में। तो आज वापस उनसे जानेंगे कि आखिरकार बीमारी होती कैसे, किस प्रकार की होती है, किस किस प्रकार के इलाज मुमकिन होते हैं और कैसे वो इलाज करते हैं। Praveen Surana जी, बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में।
जिगर भाई प्रणाम, और मुझे बहुत ही आनंद हो रहा है और मैं प्राउड फील कर रहा हूँ कि इंडिया न्यूज़ में मेरे कई सारे एपिसोड में अभी ये काफ़ी बढ़िया एपिसोड जाने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको वो सब बातें बताने वाला हूँ जो संसार के सामने अभी छुपी हुई है।
जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
उसका उद्घाटन करूँगा कि सत्य क्या है और प्रचलन क्या है।
हम्म। हम्म।
सत्य यह है कि बहरापन जैसा कोई रोग होता ही नहीं हमारे हिसाब से, और सारा संसार इसी से पीड़ित है,
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और पीड़ित भी क्या बहुत बुरी तरह से पीड़ित है।
हम्म।
यदि और क्या स्थिति है कि इस पीड़ा के कारण से संसार में बहरे मूंगों की संख्याएं बढ़ गई है और बहरे मूंगों की स्कूलें हो गई है, और तो और घर में बच्चे और बेचारे जो नहीं पढ़ा लिखा सकते उनके बच्चे बहरे मूंगों की तरह जीते हैं।
हम्म। हम्म।
वो तो वो और बड़ों को भी लपेट में ले लेते हैं।
हम्म।
जैसे जैसे समय आता है बहुत से लोगों को अनेक कारण से बहरापन आने लगता है।
हम्म। हम्म।
जैसे जन्म का बहरापन बहुत कारण है,
हम्म।
सबसे बड़ा भयंकर कारण आजकल सामने आया है, बच्चे को जन्मने के बाद में सिक्योरिटी के लिए पेटी में रखा जाता है।
हम्म। हम्म।
उसके कारण से प्राय प्राय बच्चे ये बताते हैं कि इसके कारण बाद में बहरापन आ गया।
हम्म। हम्म हम्म।
माँ के गर्भ में पानी घूमने से या वायरस से या बहुत सारी एंटीबायोटिक दवाइयों से या अज्ञात कारण भी है, शारीरिक रचना से, खुद की शरीर की रचना ऐसी हो जाती है उससे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आप मानेंगे नहीं कि सबका इलाज बड़ा सरलतापूर्वक संभव हो गया है और वो सारे सफल प्रयोग, वो सारी ट्रीटमेंटें, दवाइयाँ हजारों और लाखों व्यक्तियों पर हो चुकी है, प्रूवन हो चुका है।
हम्म। हम्म।
अब संसार की नज़रें हमारे पर गड़ी हुई है।
हम्म।
मुझे आज सुबह ही बड़ा आश्चर्य हुआ कि दिल्ली के गुरुद्वारा से एक व्यक्ति आए हैं जो सेवार्थी है।
हम्म।
उन्होंने कहा कि मैं सेवादार हूँ, मेरी ये तीन तीन वर्ष की बच्चियाँ जुड़वा बहनें हैं और जन्म के बहरे हैं। गुरुद्वारे में ही किसी ने मुझे बताया कि अहमदाबाद के प्रवीण सुराना कर्ण दोष निवारण केंद्र चलाते हैं और उनके वहाँ जाओ और तुम्हारी बच्चियाँ सुनने लगेगी।
हम्म हम्म।
मैं उसका कॉन्फिडेंस देख करके मेरे तब मुझे आत्मविश्वास इतना ज़बरदस्त बढ़ गया, इतनी खुशी हुई कि मैंने कहा अरे वाह। तो फिर मैंने आज उसकी ट्रीटमेंट करके आया हूँ और देखा कि बच्चियाँ सुनने लगी है। बात यह है कि दुनिया अब हमारे बारे में, हम पहले क्या सोचते थे, हमें कौन जानता है, हम अपने घर में बैठ के ट्रीटमेंट करते हैं, हमारी छोटी सी दुनिया है। पर आजकल विज्ञान के खूब ही ज़्यादा प्रचलन के बाद में, मीडिया के कारण से, सोशल मीडिया के कारण से, खास करके इंडिया न्यूज़ के कारण से हजारों हजारों लोग जानने लगे हैं।
जी। हम्म।
इंडिया न्यूज़ की चैनल आजकल सब जगह, मैंने जब अपने पत्रों में, अपनी टीवी एडवर्टीजमेंट में कहता हूँ कि हमारी जो है वो जीटीपीएल की 262 में या एयरटेल में ये हमारा देख लीजिएगा प्रोग्राम, तो लोग आंख गड़ा कर ही इंतज़ार करके देखते हैं और सुनते हैं। बहरापन के बारे में मुझे जितना भी समय दिया जाए कम है बताने के लिए, क्योंकि बहरापन और कान के रोग पूरा का पूरा इंसाइक्लोपीडिया है। कान के अनेक प्रकार के रोग हैं, कान में सड़ान हो जाती है, गंदगी हो जाती है, हड्डियां बढ़ने लगती है, कान में paru आता है, छिद्र और सड़ान के कारण से छिद्र बड़े हो जाते हैं तो डॉक्टर उसको होल कहते हैं, पर होल होता ही नहीं है, फिल्टर बड़ा होता है, वो दवाइयों से ड्रेसिंग मलिंग करने से तुरंत ठीक होने लगते हैं, सुनने लगता है। मुझे आश्चर्य है कि जो जहाँ पर जाते हैं मेडिकल लाइन में, जहाँ भी जाते हैं, वो एक ही जवाब मिलेगा, इस जन्म में नहीं सुनाई देगा, तुम ऑपरेशन कराओ या जर्मनी जाओ, जापान जाओ, कहीं नहीं होगा।
हम्म।
इसके प्रमाणित वीडियो हम इसलिए लेते हैं पेशेंट से, उनकी जबान में ही उनको कहते हैं कि भाई तुम अपनी जबान में बताओ, हमारे कहने से नहीं होगा।
हम्म।
तो वो सच्चाई बताते हैं और नाम बताते हैं कि मैं एम्स में गया था, मैं बम्बो की उस हॉस्पिटल में गया था, उस डॉक्टर को दिखाया। मैंने कहा उनकी गलती नहीं है बेटा, जब से मानव सभ्यता का इतिहास उत्पन्न हुआ है तब से कान की समस्याएं तो थी।
हम्म।
सही रिसर्च, सही दवाइयाँ, सही ट्रीटमेंट नहीं होने के कारण से मनुष्य बड़ी तकलीफ में है। वो हमने उसका समाधान ढूंढ निकाला है और बड़े आनंद से, बढ़िया से, मात्र कुछ ही दो तीन घंटों की ट्रीटमेंट में पेशेंट की हालत ये कर देते हैं कि वो जन्म का बहरा बहरा या पीछे से आया बहरापन या कम सुनाई देने वाला सुनने लगता है।
तो जिस प्रकार से हम ये जानकारी ले रहे हैं प्रवीण सुराना जी से, मैं आपको ये पूछना चाहूंगा सुराना साहब कि जो ये बीमारी के बारे में हम बात करते हैं, कहीं ना कहीं बहुत सालों से ये भी एक चर्चा हमेशा रही है, मेडिकल फील्ड में भी ऐसा हमने सुना है कि ये नॉन क्योरेबल है। अगर इतनी आसानी से, इतनी सुविधा देके चंद घंटों में बहरेपन की समस्या को सुनने की क्षमता आप इस हद तक बढ़ा रहे हो, तो फिर क्यों उसे नॉन क्योरेबल कहा जाता है? क्यों इस प्रकार का डर दिमाग में लोगों के अंदर बैठ गया है?
देखिए सर, बात तो बिल्कुल सच है।
जी।
मैंने इसीलिए मेरी इस फॉर्मूले को सबसे पहले पेटेंट करवाया कि मैं जानता था कि आने वाले समय में लोग कुछ न कुछ छेड़खानी करेंगे और और गड़बड़ करेंगे।
जी।
गड़बड़ न हो इसके लिए फॉर्मूला जो है एकदम बढ़िया व्यवस्थित हो गया, पेटेंट हो गया, ट्रेडमार्क हो गया।
हम्म।
बात यह है सर कि बात मेरे को भी अभी भी बड़ा आश्चर्य होता है कि आने वाला कितना दुखी होके आ रहा है कि मेरा बच्चा जन्म से बहरा है, दस बरस का हो गया, दो वर्ष का हो गया, पाँच वर्ष का हो गया, और हम घंटे दो घंटे में सुनवाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये मैं भी आश्चर्य कर रहा हूँ, मुझे मेरे को भ्रम होने लगा है कि सचमुच ये कोई रोग है या नहीं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मतलब कहाँ कहाँ से क्या क्या टेस्टिंग करवा के ला रहे हैं।
हम्म हम्म।
और ये मैंने कहा ये तो मैंने कोई टेस्टिंग नहीं की, छेड़खानी नहीं की, कान को कुछ बेचारे को हैरान नहीं किया, एसी रूम में बढ़िया से सुना के homeopathy दवाइयाँ खिलाई, कान में दवाई डाली, खाने की दवाइयाँ दी, और बच्चा सुनने लगा, बूढ़ा सुनने लगा, जवान सुनने लगते हैं।
हम्म। जी।
बात कुछ ऐसी है सर कि कुछ ऐसा बढ़िया काम हो गया हाथ से ही, इतनी बड़ी रिसर्च हो गई है कि मैं खुद ही बड़ा आश्चर्य हूँ।
बिल्कुल सही बात है आपकी, लेकिन सुराना जी ये बहुत समझना जरूरी है दर्शक मित्रों को, मैं चाहूँगा उस पर भी थोड़ा फोकस करके उनको बताइएगा। जिस प्रकार से जब सॉल्यूशन बहुत आसानी से मिल जाता है तब लोगों को बहुत सारे सवाल उत्पन्न होते हैं कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है, अरे भाई हुआ ये देखो ना, <laughs> नहीं लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है।
हाँ,
तो आपको ये भी बता दें कि उनकी खुद की एक ट्रेडमार्क है, पैटेंट है, उसके हिसाब से वो आगे जाते हैं। homeopathy एक ट्रीटमेंट है और उसके साइड इफेक्ट न हो उसकी वजह से पूरा रिसर्च किया गया है, ताकि ऐसा नहीं कुछ भी दिया गया और हो गया तो हो गया, नहीं हुआ था नहीं, ऐसा नहीं है।
हाँ हाँ, ऐसा नहीं है।
ये मैं चाहूंगा दर्शक मित्रों को बहुत डीपली आप एक्सप्लेन करो ताकि कोई पण असमंजस या कंफ्यूजन वो दूर हो जाए।
देखो भाई, दो बातें हैं।
हम्म।
एक तो दरवाजा खोलो तब अंदर आओगे,
हम्म। हम्म।
यदि कान की बहरापन मिटाओगे, सुनोगे तो कान की चिकित्सा प्रारंभ होगी।
हम्म।
आप ये मत समझिए कि सुनना चालू हो गया तो सब कुछ हो गया है।
हम्म।
बहुत गंभीर बात है कि सुनना बड़ी बात है, पर सुन के जवाब देना, पीछे से शब्दों का जवाब देना, कान को काम में लेना, यूजर फ्रेंडली बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है।
हम्म। हम्म।
उसके लिए तो सारी मेहनत चल रही है आजकल।
हम्म, हम्म, हम्म।
हमने वर्ड थेरेपी इसीलिए डेवलप की है।
हम्म।
मैं संसार के लोगों को विश्वास दिलाता हूँ कि वे निर्भय होकर के किसी भी कोने में हो अहमदाबाद हमारे सेंटर पर आ सकते हैं।
हम्म।
आना ही चाहिए बहरापन के लिए, घबराए नहीं।
हम्म।
कोई भी केस लगभग फेल नहीं होता है, none of the case fails, कभी तक नहीं हुआ है।
hmm. hmm, hmm. हम्म, हम्म।
यदि किसी को कुछ तकलीफ है तो या तो वो फॉलोअप नहीं कर रहा है पीछे से, सुन गया सुन गया ऐसा नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
सुनने के बाद में कान के रोगों को ठीक करना, कान के बहरापन के लिए उसके बाद में उसकी देखिए, मतलब जैसे मैंने किसी आदमी को सुनवाता किया,
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
कान में उसके रस्सी आ रही है तो रस्सी मिटाना काम हमारा, हमने जिम्मेवारी ले लिया।
हम्म।
ऐसा नहीं कि तू डॉक्टर के पास जा, कान की रस्सी मिटाना, कान के पर्दे को ठीक करना, उसके बाद में नॉर्मल करना, फिर बार बार रस्सी ना आए उसके लिए दवाइयाँ देना, और उसके बाद में उसको कान एकदम नॉर्मल हो जाए तब उसको फिर से ट्रेनिंग देना कि भैया सुनने की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए और भी बहुत सारे प्रयोग हैं।
जी, जी।
जैसे शब्द है, आपको मालूम है कोई कोई आदमी को इतना ही सुनाई देता है, कोई को उस कमरे तक, कोई को उसको, तो हर आदमी की क्षमताएं होती है, तो सुनने की क्षमताएं बढ़ाई जा सकती है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी, बिल्कुल सही बात है। तो ये जो कहीं ना कहीं हम मान के चलते हैं, कोई भी चीज़ हम बचपन से जब मान लेते हैं तो हम उनमें से बाहर नहीं आते हैं। तो ये मान्यताओं में से बाहर आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक बार हम ठान लेते हैं कि नहीं होगा तो फिर नहीं होगा, क्योंकि हमने खुद डिसाइड कर लिया नहीं होगा, हम सोच ही नहीं रहे, चाह ही नहीं रहे, रिसर्च ही नहीं कर रहे, वहां तक पहुंच ही नहीं पा रहे जहां मुमकिन है। अगर आप कोशिश करोगे तो पचास प्रतिशत भी संभावनाएं बढ़ जाएगी, पर जब आप मान ही लेते हैं कि नहीं होगा इसीलिए शायद नहीं होता है। तो ये सारी मान्यताओं से बाहर आना बहुत ज़रूरी है। खासतौर पर प्रवीण सुराना साहब के बहुत सारे ऐसे कैंप होते हैं जहां बहुत सारा मार्गदर्शन, बहुत सारा ज्ञान लोगों तक पहुंचता है। मैं चाहूंगा उस कैंप के बारे में भी लोगों तक थोड़ा ज्ञान मिले।
अरे हाँ, अभी हम लोग पूना जाके आए थे।
जी, जी।
हमारे लिए पूना का कैंप एक हाउ था, बड़ा टाउन है, बड़े लोग, बड़ी बातें हैं।
हाँ।
पर हमें आश्चर्य तब हुआ कि सारे के सारे तैंतीस पेशेंट सभी आनंद का अनुभव कर रहे थे, सबने आशीर्वाद के वीडियो दिए और लाइव दिया। और उसमें दस बच्चे तो जन्म के बहरे थे, वो सुन के बढ़िया से प्रतिक्रिया करने लगे।
हम्म।
कुछ तो मुझे लगा था कि पार्शियली सुनते थे तभी बहुत बढ़िया बोलने लगे, प्रयत्न करने लगे। फिर तो बहरा व्यक्ति जब सुनता है तो सुनने के बाद में बोलने के लिए समय लगता है उसको, पर वहां तो उनको समय भी नहीं लग रहा था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और माता पिता इतनी बढ़िया प्रतिक्रिया कर रहे थे कि मैं आश्चर्य में पड़ गया। मैंने पूछा कि सचमुच ये पहले नहीं सुनता था? कि हाँ सर।
हम्म, हम्म,
पारस चैनल के एक रिप्रेजेंटेटिव आए मेरे पास में, कहा सर मेरा बच्चा नहीं सुनता है, विश्वास करिए, आगे से पीछे से केवल लिप रीडिंग करता है।
हम्म हम्म हम्म
मैंने कहा सुन ले तो। बोला सर हम जिंदगी भर उपकार नहीं मानेंगे, हम चैनलों में चलवा देंगे। मैंने कहा कोई चलवाने की जरूरत नहीं है, आपका बच्चा उसी समय सुने।
हम्म हम्म हम्म
और हमने उसी समय बच्चे को दो घंटे की ट्रीटमेंट के बाद में सुनवाया, बुलवाया और ट्रेनिंग दी, वर्ड थेरापी की।
बहुत खूब, बहुत खूब।
ऐसे ही एक बच्चे के और माता पिता को जब ये कहा गया कि तेरा बच्चा भी एक घंटे के बाद में सुनेगा, तो पहले से ही खुशी के मारे रोने लगे। क्या सर ऐसा कैसे हो सकता है, हमको तो सबने कहा कुछ नहीं होगा, हम वहाँ गए ना कह दिया, ऐसे कह दिया।
हम्म हम्म
मैंने कहा भैया एक घंटा तो ठहरो, ये विज्ञान बदल चुका है, दवाइयाँ दवाइयों का प्रभाव बहुत अच्छा होता है और जो शुद्ध मेडिसिन होती है, जो homeopathy बेस है, मेरी दवाई जो है पैटर्न दवाई, वो सभी पैथी को सपोर्ट करती है।
हम्म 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 बिल्कुल।
हम कोई homeopathy के गुलाम नहीं है या एलोपैथी के गुलाम नहीं है, हम कोई विरोधी नहीं है, पर हमने homeopathy इसलिए पसंद करते हैं कि हमें बरसों से इसी का ज्ञान है।
जी जी। हम्म हम्म
हमने एक्सपर्ट डॉक्टर इसके लिए रखे हैं कि वो इसी सब्जेक्ट के काम करें।
हम्म
अब टिनीटस की दवाई है, कान में तमरे आते हैं, कान में आवाज़ें आती है, चंचनाट बोलती है, कोई भी इलाज नहीं है संसार में।
हम्म हम्म हम्म
अमेरिका से लोग फ़ोन करते हैं, मैंने आपका इंडिया न्यूज़ के ऊपर इंडिया चैनल पर प्रोग्राम देखा। मैंने कहा तूने कहाँ देखा? कि जीटीपीएल में यहाँ पर मैजिक बॉक्स में आता है। साउथ से फ़ोन आते हैं, कलकत्ता से आता है।
हम्म
मुझे आश्चर्य हुआ कलकत्ता में कैसे चल सकता है प्रोग्राम, तो कलकत्ते में आपकी चैनल का प्रोग्राम उसने देख लिया।
हम्म जी जी।
तो मैंने कहा बेटा आपने यूट्यूब पर देखा होगा, यूट्यूब का कन्वर्जन होगा, हाँ हाँ कुछ ऐसा ही है, टाटा स्काई में देखा होगा।
हम्म, टाटा स्काई में भी देख सकते हैं अगर। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
खैर अपनी बात पर आ जाता हूँ। तो हमारा जो प्रोग्राम हमने क्या किया है, कोई ईश्वर हमारे पर बड़ी कृपा कर रहा है, हमारे सहयोगी बहुत बढ़िया आ रहे हैं, डॉक्टर टीम बढ़िया मिल रही है।
जी जी। हम्म हम्म जी जी। हम्म
आज मैं यहाँ बैठा हूँ, इंटरव्यू दे रहा हूँ, बातें कर रहा हूँ, वहाँ पर पूरी टीम काम कर रही है, पेशेंट आ रहे हैं, दवाइयाँ ले रहे हैं, ट्रीटमेंट हो रही है, सही हो रहे हैं।
हम्म हम्म
मेरी ज़रूरत पड़ती मुझे बुलाते हैं कि सर आपसे मिलना चाहते हैं। मैंने कहा चलो भाई मिल लेते हैं।
ये भी एक बहुत बड़ी बात है, पता है, जब आप किसी डॉक्टर को जब मिलते हो या जो वो लोग जो डॉक्टर के समकक्ष होते हैं उनसे मिलते हो जो आपकी बीमारियां दूर करते हैं, जैसे प्रवीण सुराना साहब के एक्सपीरियंस की जो अगर बात की जाए तो बहुत सटीक तरीके से उन्होंने हर एपिसोड में ये कहीं ना कहीं बताया और ये चीज़ साफ आती है कि जो लोगों को भरोसा नहीं था कि ऐसा हो भी पाएगा वो एक बार उनसे मिलते हैं। और सबसे बढ़िया बात है कि ऐसा नहीं कि एक बार आप ट्रीटमेंट कर लो उसके बाद कभी मिल नहीं पाते। मान लो कि कोई छोटी मोटी समस्या और बड़ी है या रुक गई या कुछ है तो आप लाइफ टाइम संपर्क कर सकते हो उनका। मात्र इतना ही नहीं, उनसे मिलके जो आपको संतुष्टि होती है कि चलो अभी कोई टेंशन नहीं, इनसे मिल लिया अब तो हो ही जाना है।
यस यस
यही होता है, यही होता है कि सफलता का असली मापदंड क्या होता है, क्योंकि बहुत बड़ी चीज होती है कि अपने आप एक इंसान को मिलकर जो सुकून की भावनाएं होती है कि चलो एक आशा दिखना, ये भी अपने आप में बहुत बड़ी सक्सेस होती है।
यार अरे आजकल तो एक बोले मेरे हाँ मेरे जबान में ये बात आ गई है कि लाइफ टाइम गारंटी है और तुम्हें गारंटी वारंटी मिलेगी जब तक तुम ठीक नहीं होगे।
क्या बात।
<laughs> मेडिकल लाइन में ये कहना बहुत गलत है, गारंटी नहीं होती है कोई भी चीज़ की, मेडिकल में ट्रीटमेंट होती है।
बहुत सही बात है, सही बात है।
तो मैं समझाता हूँ बेटा, ट्रीटमेंट का गारंटी का मतलब सर्विस गारंटी है। तो उन्हें सुन लिया, सुनने के बाद में समझना, दवाई करना, ट्रीटमेंट करना, फॉलोअप करना तुम्हारा ज़रूरी है। मैंने तुम्हें आज तीन घंटे की दवाई दी है, उसके साथ में तीन महीने की वही दवाइयाँ दी जो यहाँ दी है, और वही दवाइयाँ तुम्हें घर पर करनी है और रोज नहीं करनी है, सात दिन में पंद्रह दिन में एक बार करनी है।
हम्म। हम्म।
homeopathy मीठी गोलियाँ खानी है, बस इतना ही है।
हम्म।
मैंने कहा, और सचमुच अच्छे हो जाते हैं। क्या बताऊं सर, इसमें रेशियो तो है सक्सेस के हंड्रेड परसेंट, परंतु जो पीछे से मेहनत नहीं करते हैं उनके लिए बड़ा थोड़ा मुझे बड़ा उनके लिए मेहनत करनी पड़ती है, समझाना पड़ता है।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म,
यहाँ आके तो बड़ी बड़ी बातें कर जाते हैं, नहीं सर मेरे बच्चों को सुनवा दीजिए, हम सब कुछ कर लेंगे।
सही बात।
तो मैंने कहा वहाँ जाके करा वर्ड थेरापी। मैंने कहा बेटा वर्ड थेरापी में और स्पीच थेरापी में फ़र्क है।
हाँ हाँ।
स्पीच थेरापी बहरे मूंगों को की जाती है, वर्ड थेरापी सुनने वालों को की जाती है।
हम्म।
सुन के शब्द जो दिमाग में जाएंगे तभी वोकल बोलेगा, यदि नहीं सुने तो खाली आंखों की लिप रीडिंग ओ वो करेगा, और बोलेगा तो मम्मी पापा साफ साफ बोलेगा, गाने गाएगा, ओम के नाद करेगा।
सही बात है, सही बात है। मैं चाहूंगा आप दर्शक मित्रों को ये भी बता दें कि ये सारी ट्रीटमेंट के बाद वर्ड थेरापी करवानी क्यों जरूरी है, स्पीच थेरापी करवानी क्यों जरूरी है, क्योंकि बिल्कुल, क्योंकि मात्र कोई चीज कान में आए इससे बात नहीं बनती।
वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया प्रश्न है आपका,
कान में आए, अच्छे से सुन पाए, उसको समझ पाए और उसका अच्छा आंसर दे पाए, क्योंकि वो समझा, तब जाके कहते हैं कि काम अच्छे से हुआ है।
वाह क्या बात है। जीवन का तो यही तो बड़ा सार है कि हमने ऐसी बात ढूंढ निकाली है कि सुनने के बाद में सुनने की क्षमताएं कैसे बढ़ती है।
जी। जी।
टेक्नोलॉजी नहीं, एक संसार का नियम है, सुनी हुई चीज को सुन के जवाब देने का मतलब सुनना होता है।
हम्म।
तो सुन के जवाब कब देगा?
हम्म।
जब दरवाजे खुलेंगे, कान खुला होगा, सुनेगा।
हम्म।
तो मैंने सुनवाना चालू कर दिया है, इसका मतलब स्टार्ट हुआ है मेहनत का काम।
बिल्कुल। हम्म।
अब उसको मेमोरी बढ़ानी है, शब्द कान में डालने हैं, और कान में डालने के बाद में मगज में जाएगा, दिमाग में जाएगा, मेमोरी में जाएगा, मेमोरी में उसको वर्ड स्थिर होंगे, तब वो प्रतिक्रिया करेगा दादा पापा मामा की, या कहाँ गए थे, क्या हुआ था, वगैरह वगैरह।
हम्म।
ओम का नाद जो भी बोलेगा तब वो गला जवाब तब देगा।
हम्म। बहुत सही।
केवल मनुष्य जाति को अधिकार है कि सुनी हुई चीज को सुन के जवाब दे, अन्य किसी भी प्राणी को नहीं है। ईश्वर ने बड़ी कृपा की है मनुष्य जाति पर। मैं संसार के लोगों से कहता हूं, इस धरोहर को बड़ा संभाल के रखें, कान की समस्याओं को न आने दें, कान की समस्याओं के लिए सावधान हो जाएं, वैकल्पिक चिकित्सा का उपयोग करें, अन्यथा उल्टे पुल्टे प्रयोग करेंगे कान खराब हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
जो शुद्ध है, जो सरल है, जो सीधा है, वो प्रयोग करें। केवल कान की दवाइयां और खाने की दवाइयों से यदि जन्म का बहरापन मिट सकता है, बूढ़े सुन सकते हैं, सौ वर्ष का बूढ़ा सुन सकता है, सुनता ही है, जवान सुनता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर क्या करना, उल्टे पुल्टे प्रयोग क्यों करना?
बहुत सही, बहुत सही बात बताई आपने। तो इन सब के बीच में ये सारी चीज़ें तो हम समझ रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि लोगों को आप ये भी मार्गदर्शन दे दो कि किस प्रकार से आप ट्रीटमेंट करते हो, क्योंकि बहुत सारे भारत भर में ऐसे दर्शक मित्रों हमारे होंगे जो शायद पहली बार ये सुन रहे होंगे, समझ रहे होंगे, उनको भी एक होप जगी होगी। तो मैं चाहूँगा ये ट्रीटमेंट की प्रोसेस या आपका जो तरीका है वो लोगों तक पहुँचे।
सर मैं क्लिप भी डाल रहा हूँ बीच में, आपको अब दुनिया को मालूम पड़ जाएगा, और यूट्यूब की एक लिंक भी दे दूंगा आपको।
जी।
केवल Praveen Surana deaf cure centre या डॉक्टर सुराना लिखने से सोशल मीडिया पर कैसे दवाइयाँ होती है, क्या होता है, सब दिखाई देगा।
जी। बिल्कुल।
देखिए, बात यह है कि दुनिया के अंदर अब तक क्या मालूम क्या बुद्धि चली होगी लोगों की, ऑपरेशन करो, सर्जरी करो, रिप्लेसमेंट करो, क्योर थेरापी पर काम ही नहीं कर रहे हैं बेटे, उपयोग ही उल्टा ही चला रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
They don't believe in cure therapy. वो कहते हैं क्योर होता ही नहीं है, और क्योर कह दिया तो शू कर देंगे।
हम्म। सही है, सही है।
यदि तूने क्योर कह दिया तो शू कर देंगे, कानून भी बना डाले ऐसे।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
अरे मैंने कहा सुन रहा है तो मैं क्या करूं, बोला नहीं आप क्योर नहीं कर सकते। अरे भैया क्यों नहीं कर सकते?
ये यही हम्म, यही चिंता की बात है कि ये सारी चीज़ है ना, डर से भागने के लिए डर को हराना जरूरी है। यहाँ डर से भागने के लिए और डर डाला, डाला दिया जाता है। सही है कि नहीं?
कानून को भी बदलना होगा।
हम्म।
हालांकि वैकल्पिक चिकित्सा के लिए हमारे पर प्रतिबंध नहीं है। हमें कहा गया है कि आप वैकल्पिक चिकित्सा, homeopathy, आयुर्वेद, नेचुरोपैथी के द्वारा आप अपने वैकल्पिक प्रयोग करिए, लोगों को ठीक करिए, स्वस्थ करिए।
हम्म। हम्म।
ये केवल एलोपैथी वालों के लिए नियम बने हुए हैं कि cannot use the cure word.
बहुत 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 सही, बहुत सही। जी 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 बिल्कुल।
खैर कोई बात नहीं, हमें कोई विवाद नहीं खड़ा करना है। हमें यह कहना है कि ठीक होने का क्योर शब्द के साथ में कोई मतलब है या नहीं है। हम लोग हाथ जोड़ के कहते हैं कि हम कोई दावा नहीं करते, कोई क्लेम नहीं करते, न क्योर की बात करते हैं। हम कहते हैं हियरिंग इंप्रूवमेंट तो करो यार।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। मतलब ऐसा नहीं होता है कि कभी आप एग्जाम में गए और आपने शत प्रतिशत परिणाम ला दिया हो, ऐसा हो भी नहीं सकता और ऐसा होना बहुत मुश्किल भी होता है। इसका मतलब ये नहीं कि आप एग्जाम ना दो, लेकिन आपके इंप्रूवमेंट के चांसेस अगर बढ़ रहे हैं, आप पहले पास नहीं हो रहे थे, अब पास होने लगे हो, पहले सिर्फ पास हो रहे थे, अब थोड़े से क्लास परसेंटेज आ रहे हो, पहले क्लास परसेंटेज, अब डिस्टिंक्शन आ रहा है, ये होता है इंप्रूवमेंट। और ये इंप्रूवमेंट आएगा तभी आप बेहतर बनोगे। जिंदगी का यही मतलब होता है, बेस्ट कुछ नहीं होता, बेस्ट सिर्फ ईश्वर होता है, लेकिन हमें होना होना होता है बेहतर। बेस्ट तो हम बन ही नहीं सकते। लेकिन जी।
जिगर साहब, यहाँ मैं विरोध करता हूँ, मेरा हंड्रेड परसेंट मार्क्स है, कोई भी केस फेल नहीं होता है।
<laughs> जी जी जी।
और ऐसा नहीं परीक्षा के डर से परीक्षा न दो, ऐसा नहीं है।
बिल्कुल।
यहाँ तो जो आते हैं कभी निराश नहीं होते हैं।
बहुत बहुत खूब। यानी कहने का मतलब है कि हाँ
और कोई भी केस, क्योंकि सर रोग है ही नहीं, हमारी डायरी में ये रोग नहीं है।
जी, जी जी जी।
अब विश्व के लोगों को कितना देख रहे हैं, कितना समझ रहे हैं, कितनी कदर करेंगे, कितना जनहित में काम होगा, वो तो समय बताएगा, नहीं तो हम अपनी शक्तियां लगा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
मेरी उम्र तिहत्तर वर्ष की हो गई है, बोलने में कभी कभी सांस फूलती है, फिर भी दिल नहीं फूलता है।
हम्म। हम्म।
उस समय और ज़्यादा ताकत हो जाती है ट्रीटमेंट करने की। जब पेशेंट ठीक होता है तो मैं तालियां बजाता हूँ, नाचता हूँ और मैं कहता हूँ I feel proud of you कि you have taken the treatment from me.
बिल्कुल बिल्कुल।
तुमने वैकल्पिक चिकित्सा पर विश्वास किया, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद कर रहा हूँ। लोग मुझे धन्यवाद देते हैं, आशीर्वाद देते हैं, भगवान तुम्हारा भला करे, तुम्हारे को मेरी उम्र लग जाए, क्या क्या कहते हैं।
हम्म।
पर मैं कहता हूँ नहीं, मैं आपका आभारी हूँ कि दुनिया को देखते हुए आपने जो हिम्मत की है, नहीं तो हमारे तक कोई पहुँचने ही नहीं देता है।
बिल्कुल बिल्कुल। ये एनर्जी का भी क्या आपका खास राज है, ये भी बता दीजिए दर्शक मित्र को आप।
सर सही बताऊँ, जहाँ श्रद्धा है, जहाँ विश्वास है, जहाँ अपने विषय के प्रति पूरा विश्वास हो, विश्वास की सच्चाई हो, दिल में उमंग हो और घूटी पड़ी हुई हो।
हाँ जी। जी जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हमें घूटी पड़ी हुई है सर,
हम्म। बिल्कुल
हमारे माता पिता की। मेरे जन्म के homeopathy डॉक्टर ने मुझे घूटी दी थी और उसने बच्चों में बचपन में छोटा था ना, तब मेरे को समझाया जाता था, कहा जाता था ये काम तुम्हें करना है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
अरे मैं समझता ही नहीं था इतना इंपॉर्टेंट काम है।
हम्म। हम्म हम्म।
करते करते मालूम पड़ा है कि ये कितना इंपॉर्टेंट काम हो रहा है।
जी जी बिल्कुल। तो दर्शक मित्रों, आपको भी मैं बहुत बड़ी उम्मीद से कह रहा हूँ कि एपिसोड आपको पसंद आया होगा और आपने भी कहीं ना कहीं समझा होगा कि इस बीमारी से भागने से अच्छा है कि इनके जहाँ जहाँ सॉल्यूशन है उन सॉल्यूशन की ओर भागिए, ताकि इम्प्रूवमेंट अच्छे से आ पाए। हम कोई बड़ा दावा नहीं कर रहे, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये तो कह सकते हैं कि इम्प्रूवमेंट होता है। सुनने की क्षमता बढ़नी, उसमें बेहतरपन आना, ये भी अपने आप में बहुत बड़ी सफलता होती है। और जब जब थोड़ा थोड़ा परिणाम बढ़ता जाएगा, उसके बाद वर्ड थेरापी, स्पीच थेरापी, जिस तरह से सुराना साहब ने बात बताई, ऑफ कोर्स एक एज के बाद ऐसा भी टाइम आएगा जो पहले के जैसे वो नॉर्मल हो जाएगा, पर कोशिश करना बहुत ज़रूरी है। आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि अपने टीवी स्क्रीन पर जो नंबर आप देख रहे हो उस पर कांटेक्ट कर सकते हो। और उससे भी ज़्यादा मैं ये कहना चाहूँगा, अगर थोड़ा बहुत वक्त निकाला तो बहुत अच्छी चीज़ होगी कि डायरेक्ट डॉक्टर Praveen Surana साहब के वहाँ जाए, उनके क्लिनिक पे जाए, उनसे मिलिए और जानिए, और जो परिणाम, जो श्रद्धा, जो विश्वास उन्होंने हासिल किया है वो क्यों किया है, वो आप उनसे एक बार रूबरू मिलेंगे तो अचूक आप समझ पाओगे। सुराना जी।
मैं बहुत आभारी हूँ आप लोगों का कि कितने दिल से सच्चाई बता रहे हैं।
जी जी।
नहीं तो कोई चैनल वाला नहीं कहता है, ये कहता है भाई हमारा एपिसोड पूरा हुआ।
<laughs> नहीं नहीं बिल्कुल नहीं।
आपने तो इस बात को पकड़ लिया है और मुझे जो समय दे रहे हैं उसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
एक बात और आपको बताना चाहता हूँ सर, कि कुछ काम इतना बड़ा हो गया है और बड़ा सरलता से हो रहा है।
जी जी। हम्म। हम्म।
कोई तामझाम नहीं होता हमारे यहाँ।
हम्म हम्म।
हम लोग आने वाले समय में कुछ ऐसा सरल प्रयोग करेंगे जैसे मास में।
हम्म।
अब मुझे क्या है कि जैसे इंडिया न्यूज़ में प्रयोग होने लगे हैं, मेरे पास में लोगों की इंक्वायरियाँ बढ़ने लगी है, आपके व्यूवर्स बढ़ गए हैं।
हम्म। जी।
मुझे मालूम नहीं था पहले से व्यूवर्स बढ़िया होंगे कि ऑल इंडिया की चैनल है, पर आजकल जो वातावरण बना है उससे मुझे डर लगने लगा है कि मुझे व्यवस्थाएं बदलनी पड़ेगी।
हम्म। हाँ। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। पर हमेशा हम भी कहते हैं डर के आगे जीत है, तो आप मुझे पूरा भरोसा है व्यवस्था बदल के भी एक अपना मुकाम हासिल करोगे और बहुत सारी अच्छी ट्रीटमेंट देके लोगों का आशीर्वाद आप पाओगे। तो ये था हमारी खास पेशकश प्रवीण सुराना साहब के साथ, तो जिन्होंने बहुत सारे पेशेंट को कहीं ना कहीं बहुत सारे वरदान जैसे ट्रीटमेंट दी है और कहीं ना कहीं सुनने की क्षमता बढ़ाई है, जिस प्रकार से उनका कहना है। तो डेफ क्योर सेंटर के संचालक, कर्ण निवारण दोष केंद्र के संचालक हम कह सकते हैं प्रवीण सुराना साहब हमारे साथ जुड़े थे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो दर्शक मित्रों, ये थी हमारी खास पेशकश इंडिया न्यूज़ में प्रवीण सुराना साहब के साथ। अगले एपिसोड में फिर एक नई जानकारी के साथ आपके समक्ष हाजिर होंगे। तब तक के रजा दीजिएगा, नमस्कार।
सावधान, कान के सभी प्रकार के रोग बहुत ही असाध्य गिने जाते हैं, कष्टकर होते हैं, इसलिए लोग घबराए हुए रहते हैं। और जहाँ भी जाते हैं, जहाँ मेडिकल में नॉन मेडिकल ट्रीटमेंट जहाँ भी जाते हैं, वहाँ केवल टेस्टिंग होती है, ऑडियोमेट्री होता है और रिपोर्ट बनती है, पर कहीं इलाज नहीं है। पर सभी से ये निवेदन किया जा रहा है कि कान के सभी रोगों की चिकित्सा बड़ी सरलतापूर्वक ढूंढ निकाली गई है, बिना मशीन बिना ऑपरेशन के। सुनने की क्षमता बढ़ाने, कान को सभी लोगों को मुक्त करने की और कान को यूज़र फ्रेंडली बनाने की। आप हमें कान दीजिए, हम आपको नया जीवन देंगे। आपको शीघ्र संपर्क करना है कर्ण दोष निवारण केंद्र अहमदाबाद, फ़ोन नंबर nine zero nine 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 six seven two zero, nine zero nine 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 six seven two zero से लेकर के थ्री जीरो तक के सभी नंबर सेवा में अविरत चालू रहते हैं। इमरजेंसी के लिए नंबर स्थापित कर सकते हैं nine eight two four eight five double three zero two.